विल्कम बेक टो मैं चैनल आईरिवेदा इन इंफन में चैनल एजिए नो मैं हो मम्ता यह है पुनर्णवा पुनर्णवा हैनान कर देने वाले 55 फायदों जी हां आईरिवेद के नुस्के हैं यह पुनर्णवा के आप हर समय फायदा उठा सकते हैं अगर आप इने सुखा कर छोटी छोटी चीजों में हल्की हल्की फुल्की बीमारियों में या गंभी रोगों में भी हम किस तरह से इसका प्रयोग करते हैं आईए जानते हैं यह हमारे किन-किन रोगों में हमें किन-किन रोगों से निजाद दिला सकती है जी हां नवा इसके नाम में ही इसका अर्थ चुपा हुआ है जी हाँ इसका विप्राइए है कि ऐसा रसायने रक्तवर्धन जी हाँ होने के करण सरीर में फिर से नयापन जैसे बना रहते हैं उसे पुनर्ण नवा कहते हैं हो सकता है आपको याद हो हमारे गाउं में इसका साग भी बना कर खाया जाता है तक हम बच्पन म में इस तरह के साग बहुत खाये हैं मेरी फैमिली में बनाया करते थे लोग बाग तब मुझे इसके फायदे नहीं मालूम था इसे वहां साठी भी कहते हैं जी हाँ का सूखा पौधा बारिस के मौसम में नया जीवन पाकर फलने फूलने लगता है पुरे भारत वर्स में खास कर गर्म प्रदेशों में बहुत आयत प्राप्त होता है हर साल बारिस के मौसम में निकल जाता है और गर्मियों में सूख जाता है यही इसकी खास यात है वैसे ग अधिकता है इसकी जो डंडियां वो भी लाल रंकी होती है जिहां प्रंत भूमें पड़ी रहती है लेकिन इसकी जो जड़ है वो एक फुट लंबी होती है उतनी जितनी मोटी गुदेदार दो से तीन साखाओं से युक्त तेज गंध वाली तता स्वाद में तीकी होती है इस तोड़ने पर इसमें से दूद बहने लगता है और सधीप्रियोग के लिए इसकी जड़क और पत्ते काम में आते हैं वह थो पुरन ना का कोई साखां ओपर छोट छोटे बहुत पत्ते होते हैं थोटे छोटे थोटे बड़े ये गोल अंडाकार से अप लिये होते हैं आपकी चोगी तो कई बार तो बेल सी भी बन जाती है इसकी जी हां फेद रंकी जो पुनर्नवा होती है भारी वात का रखोती है पाचन सक्ति वर्दक होती है यह पीलिया पेट के रोग खून के विकार सूजन सुजाक गिनोनिया मोत्रालफता विशाप कामाना बुखार तथ शानी जलन घाव की सूजन स्वास दम्मा हर्दय दिल बैरी बैरी यकरत जिगर रोख खासी पिस जहर दुस प्रभाव में दूर करता है युनानी चिकिस्सा पद्धती के अनुसार पुनर्नवा दूसरे दर्जे की गर्म और रोख्षू होती है कार्या में व्रद्धी करके पेसाप की मात्रा को बढ़ाती है और खून साप करती है पुनर्नवा सूजन दूर करती है भूग को बढ़ाती है और हर्दय रोगों को भी दूर करती है ये पुनर्नवा जो है बल वरदक भी है खून में व्रद्धी भी करती है और पेड़ साप करने वाली भी है खासी और और मोटापे को कम करने वाली भी है पुनर्णवा की मात्रा के पत्तों का रज 10-20 मिलिलीटर और जड़ का चून 3-5 ग्राम बीजों का चून 1-3 ग्राम पंचांग जड़ तना फल पती इसका जो चून बना लें और 5-10 ग्राम पुनर्णवा बहुत से रोगों में काम आती है जी हां दिल के रोगों के लियो भी प्रन्णवा और अस्थमा के लिए भी काफी पायदे मंद हैं लंबी उम्र के लिए जी हां पुनर्णवा को रोजाना दूद के साथ 6 महीने तक लगातार पीने से मनुष्य की उम्र बढ़ती है मासिक धर्म पुनर्णवा की जड़ और क पास की जड़ को बारिक पीस कर गरम पानी से चालने जी हां फिर इस पानी को सेवन करें मासिक स्राओं में खून का अधिक आना तथा गर्भा से के रोग दूर हो जाते हैं को बढ़ा पे उसी जवानी की और ले जाता है दो कराम पुनर्णवा की जड़ों का चून गाय के साथ सेवन करने से सरीर में दूर बलता दूर होती है जरीर की जरूरीयों के लिए पुनर्णवा की जड़ों का काड़ा बनाकर उसमें बराबर मात्रा में असगंध चून मिलाकर मटर जैसी गोलियां बना ले और एक एक गोली खाकर उपर से मिस्री मिस्री दूद पी लें जी हाँ यह जो है आपकी सरीर की जुर्यों को समाप्त करेगा और इसका पंचांग जो है इसका सारा फूल पती जड़ सबको मिलाकर चून बनाकर अगर आप रख लेते हैं विस्री के साथ सेवन करते हैं सुबेशाम तो आपको सरीर पर कहीं भी जुर्या नहीं आएंगी आ प्रणनवा की जड़ को थोड़ी सी सोट के साथ पीस कर सीने पर मालिस करने से सुजन दर्द समाप्त हो जाता है दिन में ना दिखाई देना जी हाँ सफेद प्रणनवा की जड़ को तेल में घिसकर आँखों में लगाने से लाव होगा आँखों का फूला हो जाना जी हाँ पुनननवा गहद पुरेना के पत्तों का रस जिहां सहथ के साथ मिलाकर आँखों में लगाने से आँखों के रोएं और फूले आदी कश्ट दूर हो जाते हैं जड़ के चून को गी में मिलाकर अंजन, काजल बनाकर लगाने से इससे आँखों का फूला हुआ जाला कट जाता है। इसे दो दिन में दो बार प्रयोग करना चाहिए। पुनननवा की जड़ का चून में शक्र मिलाकर फांकने से सुखी खासी मिठ जाती है। कनिका प्रदाहा यानि आँखों की पुतली में जलन होना जिहां पुनननवा की जड़ को साप पानी में अच्छी तरह से धो कर पीशने फिर इसे सहत के साथ मिलाकर आँखों में रोजाना दो से तीन बार लगाने से आराम मिलता है। इसके कुछ दिनों के लगातार प्रयोक से मोत्या बिंद जो आपकी आँखों में हैं वह भी सम्माप्त होने के पूरे-पूरे चांस रहते हैं आँखों की रोशनी में चमका जाती है रोग यानि पेंपड़ों में पानी भर जाना लगभग 14-28 मिलीमीटर पुननवा के रस को दिन में दो बार सेवन करें जिहां यह जो फेबड़ों में भरा हुआ पानी है यह आपकी कस्ट दूर करें देगा चोटे-चोटे से प्रभूग है जैसे कब्ज स्वेत पुननवा को आप इसकी जड़ को 5-10 ग्राम चून ले ले और इसको सोट में मिलाकर दिन में दो त कोई परिशानी है तो इसमें इसका साग बनाकर खाने से मूत्र कच में लाव होगा भगंदर पुननवा हल्दी सोट हरड दारु हल्दी गिलोए चित्र कमूल देवदार और भारंगी के मिस्रन का काड़ा बनाकर पीने से सूजन वाले भगंदर में अधिक लाव होता है चालिस से साट मिलीलीटर फांट गोल में 1 से 2 ग्राम सोरा मिला कर डाल कर पिलाने से जलोदर का रोक मिठ जाता है अदिक नवा अपा मारगा चिराताओ और सौट को एक साथ लेकर काड़ा बनाकर खाने से दिल के कारे कीचं करने की चमता जो है वॉ बढ़ जाती है और जलो जलोधर में पुननवा लाल गहत पुरयन जी हां पत्तों या रस रस से 20 मिलीटर पानी की मात्रा में सुबे स्याम सोट के साथ सेवन करने से पत्तों को पीस का गरम लेप करने से जलोधर के कारण पेट में उत्पन होने वाले दर्द में लाब मिलता है सुखे पुननवा का फ्लांट घोल बना कर उसमें सोरा मिला कर पीने से भी जलोधर में आराम मिलता है मैं आपको ये बातें बार बार रिपीट कर रही हूँ ताकि आपको किसी भी तरह की कोई परेशानी ना हो किसे समझने में इसके आप मैं आपको लीव्स भी दिखा रही हूँ ये मैं डारेक्ट जाती हूँ और वीडियो बना कर लेकर आती हूँ ऐसा कोई चीज नहीं है जो दुल लाब है अगर आप खोजेंगे तो सब कुछ मिल जाएगा हो जगता है गही है आपके आसपासी क्यारी में न खड़ा हो गुटनों का दर्द पुरन नवा की और कथा को मिला कर काड़ा बना कर पीने से हड्डियों की कमजोरी दूर होती है और दर्द में आराम मिलता है गठिया के रोगी को सफेद पुरन नवा या सफेद गदपुरेना को इसे गदपुरेना भी कहते हैं इसलिए आप मैं दोनों बार कभी कभी दोनों सब्द यूज़ कर देती हूं आप समझ जाईएगा सबजी के रूप में भी प्रयोग करने से आपको लाब मिलेगा अंदरूनी फोड़ा जी हां सफेद पुरन नवा की जड़ और वरुन की छाल को बराबर भाग मैं मिला कर उसका 14-28 मिलिलीटर काड़ा बना लें इस काड़े को 10 ग्राम सहत के साथ दो बार लेने से आंतरिक फोड़े के लाब होगा पुरन नवा के पत्ते 3-4 ग्राम और 4 ग्राम काले मिर्श सरबत की तरह गोल कर पीने से बेशाप साफ होता है फिर्दे की आंत्रिक सूजन पुरण नवा के पत्ते का रस सुबह स्याम 10-20 मिलिलीटर सेवन करने से आंत्रिक और बाहरिक दोनों प्रकार की सूजन में लाव मिलता है पुरण नवा की जड़ को अधरक की रस में पीस कर गाव पर लगाएं और सफेद फूलों वाले पुरण नवा की जड़ को उसके जूस के साथ किसकर गाव पर लगाएं तो नहरुआ में उत्मन सूजन मिट जाती है इस तनों में जलन हो रही है इसे पुरण नवा की जड़ का लेब बनाकर इस तनों पर लगाने से जलन और किसी के गर्ब में बच्चा बर गया हो जी हाँ पुरण नवा की 50 ग्राम ताजी जड़ का चून बनाकर 200 मिलेलीटर पानी में इतना पकाय की 50 लेलीटर ही बच जाए तब इसे चान कर इसका सिवन कराने से गर्बनी महिला जो है मरवा बच्चा जो है प्रश्चा उसे प्रजिनन हो जाएगा बहार निकल जाएगा गरी के लिए बता दू मुझे मैंने ये प्रयोग किया नहीं है अगर आपके पास आसपास कोई वैद्दे हो तो उसकी सलह आवश्य लेए तरह की जान का जोखे ना उठाएगा की जड़ के लिए बहुत बताया गया है इसकी जड़ को पुननवा को गुलाब जल में गिसकर सोते समय आँखों में लगाने से आँखों की हर तरह के नजर दूर कर सुधार हो जाता है और इसकी पत्तों का रस एक चमची मात्रा में दिन से दो बार सहथ के साथ आँखों मे प्रयोग करने से उससे भी लाव हो जाता है पुननवा की जड़ों को पीस कर घी में मिलाकर अंजन करने से भी लाब मिल जाता है पुननवा की जडों को पीस आँखों में लगाने से ती में रोग से यह अंधेरा जो आता है उसे मुक्ति में लेगा। सोध अर्थात सूजन जी हाँ लगभग एक ग्राम का चोथा भाग पुनननवा मंदूर दिन में तीन बार पानी के साथ लेने से सरीर की सूजन खत्म हो जाती है। लगभग दस से बीस मिली लीटर पानी की मात्रा में लाल पुनननवा के पत्तों का रस या इसकी जड़ को लगभग दस ग्राम सूट के साथ से उन करने से सूजन खत्म हो जाती है। पुनननवा के पत्तों की सब्जी रोजाना सेवन करते हुए इसकी जड़ अर्था चम्मच की मात्रा से आधा नौसादर और गरम पानी के साथ सूबह से आम पीने से तुरंत सूजन में आराम मिलता हम पूरन पुनननवा की जड़ ले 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 और नागर मुथा को लेकर कलक लुगदी बना लें जी हां फिर इसे 640 मिलीटर गाएं के दूद में पका कर वाच्ज सोध के लिए रोक के लिए जी हां सुबह से आम पीने से लाव होगा पुनननवा की जड़ देवदारू तथा मूर्वा को मिला कर तीन ग्राम की मात्रा में सहत के साथ लेने से गर्भा इस मिस्तरन को 20 ग्राम की मात्रा में 400 मिलीटर पानी में पकाएं जब यह एक चोथा इसे बुचित तो काड़ा बनाकर इसे पीने से सूजन में आराम मिलेगा खड़ भार में स्वेत पुनननवा दो ग्राम इसकी जड़ ले लें और दूद या तांबूल जी हां इसके साथ सुवे साम सेवन करने से बुखार में आराम मिलता है और पुनननवा के सेवन करने से पेसाब की चलन और मुत्रमाग की परेशानी जो भी है संक्रम और सम्मंदित जो परेशानी है वो भी दूर उस जहर को भी दूर करता है पुनननवा का सेवन साब के सभी प्रकार के जहरो से आपको दूर करते हैं मैंने किया नहीं है इसलिए ध्यान रहें दिकी सलहा के द्वारा ही इसका प्रयोग काटने पर इसका प्रयोग आम बात है विच्ची अगर डंग मार्दे और जहर उसके प्रपवा के टैनिया अगर